देश के पिचहत्तरवें गणतंत्र दिवस को लेकर आ रही है एक बड़ी सा खबर सामने। जी हां, इस बार कर्तव्य पथ पर देखने के लिए मिलेगा एक अलग ही नजारा। जी हां, आपके लिए बता दें कि देश भर की जो है वो झांकियां आपके लिए इस बार गणतंत्र दिवस पर देखने के लिए तो मिलेंगे ही, और इसी के साथ जो है वो भगवान राम का भी बाल स्वरूप जो है वो नजर आएगा इस बार कर्तव्य पथ पर, और आप दर्शन कर पाएंगे भगवान राम के। इस बार जो है वो उत्तर प्रदेश की झांकी में जो है अगर कुछ चीज शामिल होने जा रही है तो वो है भगवान राम का बाल स्वरूप की जो मूर्ति है वो भी इस बार पिचहत्तरवें गणतंत्र दिवस की परेड में शामिल होगी, जिससे कि एक भव्य नजारा जो है वो भी नजर आएगा आपको इस बार कर्तव्य पथ पर। और आपके लिए बता दें कि जहां एक तरफ देश में है राममय माहौल के अभी तक जो है वो राम मंदिर की खुशी जो है वो लोगों में काफी ज्यादा है, और वहीं दूसरी तरफ Ayodhya में अभी भी लाखों के जो श्रद्धालु हैं वो मंदिर जा रहे हैं दर्शन करने के लिए। और इसी बीच अगर दिल्ली यानी कि देश की राजधानी इंडिया गेट कर्तव्य पथ पर ही नजर आने वाले हैं भगवान राम, यानी कि उनकी जो बाल स्वरूप मूर्ति है वो नजर आएगी, जिससे माहौल कुछ अलग होने वाला है। इसी के साथ आपके लिए बता दें कि इस बार पिचहत्तरवें गणतंत्र दिवस को लेकर जो है वो वायु सेना, जल सेना और थल सेना की जो तीनों टुकड़ियां हैं उन्होंने भी कर्तव्य पथ पर जो है वो मार्च करने के लिए तैयार हो चुकी हैं। इस बार जो है वो परेड जो है वो विकसित भारत, नारी शक्ति और आत्मनिर्भर भारत, और इसी के साथ जो है वो श्रद्धा से भी जुड़ा मामला जो है वो है। यानी कि देखिए एक तरफ हर चीज को जो है वो इस बार 26 जनवरी यानी कि गणतंत्र दिवस की परेड में आप देख सकते हैं, चाहे फिर वो विकसित भारत की तस्वीर हो, नारी शक्ति को बढ़ावा हो या आत्मनिर्भर भारत और Ayodhya में बना राम मंदिर, यानी कि तमाम चीजों को जो है वो इस बार 26 जनवरी की परेड में दिखाया जाने वाला है, जिसको लेकर आज जनता जो है वो काफी ज्यादा एक्साइटेड भी नजर आ रही है। गणतंत्र दिवस में जो है वो पहली बार यानी कि इस बार जो है जहां एक तरफ भगवान राम का बाल स्वरूप, तो वहीं दूसरी तरफ जैसे कि मैंने जिक्र किया कि महिला शक्ति को लेकर जो है वो भी चीजें निकल सामने आने वाली हैं। जी हाँ, इस बार परेड में जो है वो पहली बार तीनों सेनाओं की महिलाओं की टुकड़ी जो है वो भी दमखम दिखाने के लिए तैयार है। और गणतंत्र दिवस की परेड में जो है वो उत्तर प्रदेश की झांकी में राम में माहौल जो है वो बनने वाला है। जहां एक तरफ जो है वो कुछ लोग अभी भी राम मंदिर को लेकर सवाल उठा रहे हैं, क्योंकि देखिए देश में लोकसभा के चुनाव आने वाले हैं, तो वहीं दूसरी तरफ केंद्र सरकार की तरफ से एक के बाद एक ऐसे कदम उठाए जा रहे हैं जिसकी वजह से जनता काफी ज्यादा खुश है, क्योंकि देखिए एक तरफ नारी शक्ति को बढ़ावा और वहीं परेड को लेकर इतनी ज्यादा तैयारियां, तो वहीं दूसरी तरफ झांकियां में Ayodhya की विरासत जो है वो देखने के लिए मिलेगी। देश की जनता को जो है वो इंडिया गेट पे Ram Lalla के दर्शन होंगे, उनकी मूर्तियों की झांकियां और आकर्ष और जो मूर्तियां हैं इस बार ये होने वाली है आकर्षण का केंद्र। जी हाँ, उत्तर प्रदेश की झांकी में जो है वो कर्तव्य पथ पर भगवान राम के बाल स्वरूप का दर्शन होगा। और आपके लिए ये भी बता दें कि Ram Lalla की प्राण प्रतिष्ठा के साथ जो है वो Ayodhya में 22 जनवरी को राम मंदिर का उद्घाटन हो चुका है। Ram Lalla जो है वो शंखनाद और मंत्रों के साथ गर्भगृह में विराजमान हो चुके हैं और राम मंदिर उद्घाटन के बाद जो है वो भक्तों का उत्साह जो है वो काफी ज्यादा बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। एक तरफ जो है वो Ayodhya में भक्तिमय माहौल है, तो अब इसी तरीके की चीज जो है देश की राजधानी दिल्ली में नजर आने वाली है, यानी कि कर्तव्य पथ पर जो है वो अब Ram Lalla के दर्शन होंगे। इसी के साथ आपके लिए बता दें कि एक तरफ जो है वो 26 जनवरी को लेकर ये खबर सामने आई है, तो वहीं दूसरी तरफ Ayodhya बीस तारीख हो चुकी है, यानी कि लगभग दो दिन हो चुके हैं प्राण प्रतिष्ठा को। और इसी के बाद देखिए अभी भी जो है वो Ayodhya में जो श्रद्धालु हैं उनकी भीड़ कम नहीं हो रही है और लगातार भक्तों की भीड़ जो है वो Ayodhya में उमड़ रही है। और इसी यानी कि इसी व्यवस्था को बनाए रखने के लिए कल उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री yogi आदित्यनाथ जो है वो भी Ayodhya पहुंचे थे। और इसी के साथ आपके लिए बता दें कि जहां एक तरफ पुलिस प्रशासन और तमाम जो लोग हैं वो भीड़ को नियंत्रण करने के लिए और किसी भी श्रद्धालु को किसी भी तरीके की समस्या ना हो, इसीलिए जो है वो सरकार हर तरीके से जो है वो श्रद्धालुओं व्यवस्था कर रही है। और इसी के साथ कल राज्य के मुख्यमंत्री जो हैं वो भी Ayodhya पहुंचे थे और इसी के साथ सैलाब जो इन दिनों उमड़ा पड़ा है भक्तों का Ayodhya में, इन तमाम लोगों के लिए यानी कि श्रद्धालुओं के लिए किसी भी तरीके की कोई जो है वो समस्या ना हो, क्योंकि देखिए कल जो है वो पांच लाख श्रद्धालु जो हैं वो पहुंचे थे Ayodhya और इन्हीं लोगों को जो है वो प्रशासन की तरफ से हर तरीके से जो है वो व्यवस्था दी जाए, इसी के लिए प्रशासन जो है वो लगा हुआ है। और कल भी तस्वीरें सामने आई थी कि किस तरीके से उत्तर प्रदेश के एडीजी प्रशांत कुमार जो है वो भी लोगों के लिए व्यवस्था कराने के लिए लाइन यानी कि लोगों को लाइन में ढंग से वो लगे और अच्छी तरीके से जो है वो मंदिर के दर्शन कर पाए, Ram Lalla के दर्शन कर पाए और उन्हें किसी भी तरीके की परेशानी ना हो। इन तमाम व्यवस्थाओं को बनाए रखने के लिए जो है वो उत्तर प्रदेश के एडीजी प्रशांत कुमार जो है वो भी कल दिखाई दिए थे और मतलब वो व्यवस्था जो है वो संभाल रहे थे, क्योंकि उत्तर प्रदेश की सरकार की तरफ से ये निश्चित किया गया है, ये कहा गया है कि श्रद्धालुओं को जो है वो किसी की तरह की जो है वो परेशानी ना हो और इसीलिए पुलिस व्यवस्था को ढंग का किया जाए और यानी कि व्यवस्था जो है वो अच्छी तरीके से की जाए। यूपी के प्रमुख सचिव गृह संजय प्रसाद का भी आज बयान सामने आया है और उन्होंने मीडिया से बात करते हुए जो है वो भी Ayodhya को लेकर बात कही है और जिस तरीके से श्रद्धालु जा रहे हैं उसको लेकर प्रमुख सचिव संजय प्रसाद का कहना है कि कल यहाँ बड़ी संख्या में श्रद्धालु एकत्रित हुए, जिसके बाद सीएम yogi आदित्यनाथ ने यहाँ का दौरा किया और इन लंबी कतारों को कैसे
इतनी बड़ी संख्या थी कि बहुत सारे लोगों को जो है वेट थोड़ा सा दर्शन में थोड़ा समय लगा था, तो उसके लिए माननीय मुख्यमंत्री जी स्वयं Ayodhya कल आए थे। सभी अधिकारियों, ट्रस्ट के पदाधिकारियों के साथ एक बैठक की गई और एक रणनीति बनाई गई कि इसको कैसे इस जो है क्यू जो है उससे उसके उसके उससे कैसे निजात पाया जाए। तो वो उसके लिए व्यवस्था की गई। आप खुद देख सकते हैं यहाँ पे बैरिकेडिंग की गई है, चार रोज बनाए गए हैं, पब्लिक फैसिलिटेशन सेंटर चालू कराया गया है। तो उन सब की बदौलत जो है, उन सब की बदौलत यहाँ यहाँ पे आप देख सकते हैं कहीं कोई जाम नहीं है और कहीं किसी श्रद्धालु को किसी तरह की कोई असुविधा नहीं हो रही है। जो कल के बारे में बता सकता हूँ, हमारा अनुमान है कि साढ़े चार, चार, साढ़े चार लाख लोगों ने दर्शन किया है। आज सुबह सात बजे से लगातार दर्शन जारी है। अब संख्या तो दिन समाप्त होने पर ही पता चलेगा। धन्यवाद। नहीं, सरकार के ये निर्देश हैं कि हर वो व्यवस्था सुनिश्चित की जाए जिससे किसी भी श्रद्धालु को किसी तरह की कोई असुविधा न हो। हम उसी दिशा में काम कर रहे हैं। आज आपके नतीजा आपके सामने है। कल जो रणनीति बनाई गई, आज उसको इम्प्लीमेंट किया गया। आज आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कहीं कोई कतारें नहीं है, सब लोग आराम से आ जा रहे हैं।
इन कतारों से छुटकारा पाया जाए, किस तरीके से लोगों के लिए व्यवस्था बनाई जाए, इस पर रणनीति बनाने के लिए अधिकारियों के साथ कल सीएम yogi आदित्यनाथ ने जो है वो बैठक की थी। बैरिकेडिंग की गई है और चार पंक्तियाँ बनाई गई हैं श्रद्धालुओं के लिए कि वो एक एक लाइन में लोग लगे और अंदर जो है वो दर्शन कर सके। इन तमाम चीजों की व्यवस्था और देखरेख का काम जो है वो प्रशासन के लिए सीएम yogi आदित्यनाथ की तरफ से सौंपा गया है। और इसी के साथ सचिव ने यह भी बताया है कि एक तरफ चार पंक्तियों का गठन किया गया है और भक्तों को आज भी किसी तरीके की कठिनाई का सामना ना करना पड़े, इसी के लिए जो है वो कल भी व्यवस्था की गई है। क्योंकि कल भी देखिए आज तो ज्यादा भक्तों की आने की जो है वो आशंका जताई जा रही है, तो वहीं दूसरी तरफ कल जो है वो पांच से साढ़े चार लाख जो भक्त हैं वो मंदिर में पूजा अर्चना करने के लिए पहुंचे थे। और इसको लेकर सचिव ये भी कह रहे हैं कि हमें ये सुनिश्चित करने के लिए सरकार ने निर्देश दिए हैं कि भक्तों को किसी भी तरीके की कठिनाई का सामना ना करना पड़े। तो देखिए जिस तरीके से एक देश में जो है ये एक श्रद्धा का मामला है और यही बड़ा कारण है कि जहां दूसरे ही दिन जो है वो पांच लाख से ज्यादा लोग यानी कि श्रद्धालु जो हैं वो Ayodhya पहुंचे हैं दर्शन करने के लिए, तो वहीं दूसरी तरफ अब ये भी आंकड़े सामने आ रहे हैं कि दस करोड़ यानी कि इससे भी ज्यादा का आंकड़ा पार हो सकता है एक साल के अंदर जो श्रद्धालु अब राम मंदिर के दर्शन करने के लिए आ रहे हैं, पूजा अर्चना करने के लिए आ रहे हैं, क्योंकि ये जो आंकड़ा है ये हर दिन बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है और इसके लिए सरकार और प्रशासन ने नियम और कानून जो है वो बनाने शुरू कर दिए हैं कि आने वाले लोगों के लिए किसी भी तरीके की समस्या का सामना ना करना पड़े। खैर, इस पूरे मामले पर आप लोगों की जो भी राय हो आप हमें कमेंट कर कर जरूर बताइए। धन्यवाद।